नमस्कार दोस्तों, मैं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम इस विषय में बात करेंगे कि ये पांच चीज़ें अगर आप अपने घर से निकाल देते हो तो कैसे आपके जीवन में तरक्की होने लगती है। ये पांच चीज़ें मैंने बहुत सारे क्लाइंट्स के घर से निकलवाई हैं और ये समझ लीजिए कि तीस परसेंट से भी अबव उन्हें ग्रोथ मिली है अपने काम धंधे में और लाइफ में इम्प्रूवमेंट मिला है इन पांच चीज़ों को घर से निकालने पे। और इन चीज़ों के पी-, को निकालने के पीछे क्या कारण होते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा और इनको निकालने से कैसे फ़र्क पड़ता है। तो ध्यान से वीडियो सुनिए और चीज़ों को नोट कर लीजिए जो आपको घर से निकालनी है। सबसे पहली चीज़ आती है एक्वेरियम। अक्सर लोग वास्तु का उपाय करने के लिए एक्वेरियम लगा लेते हैं घर में और ये सोचते हैं कि इससे वास्तु का उपाय हो रहा है या एक्वेरियम दिखने में अच्छा लग रहा है। बहुत रीजंस है हर एक के, कोई खुश, अ, दिखावे के लिए लगाता है, कोई वास्तु के उपाय के लिए, कोई जनरली वाटर एलिमेंट क्रिएट करने के लिए। पर जो मछलियां हैं, लिविंग बीइंग्स हैं, और वो उस, आपने एक पिंजरे में कैद कर दी हैं, पानी के पिंजरे में। जिस तरीके से किसी पक्षी को पिंजरे में कैद करते हैं तो वो उसके लिए सही जगह नहीं है, इसी तरीके से आप मछलियों को कांच के डिब्बे में कैद कर देते हो और अक्सर मछलियां आपने देखा होगा कुछ ही महीनों में मर जाती हैं क्योंकि वो घूम घूम के पागल हो जाती हैं, वो शीशे पर टक्कर मारती रहती हैं और वो उस जगह से निकलना चाहती हैं। तो इससे आप अपने राहु को एक्टिव कर लेते हो और एक ख़राब राहु जीवन में सिर्फ बर्बादी देता है। फिर चाहे वो एक्वेरियम आपका नॉर्थ में लगा हुआ हो, चाहे नॉर्थ ईस्ट में लगा हुआ हो, चाहे कहीं पे भी लगा हुआ हो, वो आपको फ़ायदा नहीं देगा क्योंकि मछलियाँ जो मरी हैं उसका पाप आप पे चढ़ेगा और जो उन्होंने ट्रॉमा सहा मरने से पहले वो उसका भी पाप आप पे और आपकी पूरी फैमिली पे चढ़ेगा। तो सबसे पहली चीज़ एक्वेरियम है, इसको बाहर निकालिए। मछलियाँ भी राहु का प्रतीक होती हैं। आपको राहु का उपाय करना है तो किसी तालाब में जाके वहाँ मछलियों को आप आटा डाल दीजिए, आटे की गोली डाल दीजिए, पर घर में मछली का एक्वेरियम रख के इस रेमेडी को करने की मत सोचिए, ये बहुत बड़ी फुलिशनेस होगी। इससे उल्टा राहु इतना बिगड़ जाएगा कि बीमारियां ही बीमारियां देगा। दूसरी चीज़ जो घर से निकालनी इम्पोर्टेंट है वो है पुराना रद्दी। जितनी भी पुरानी रद्दी हैं, मैगजीन्स हैं और बच्चों की पुरानी किताबें हैं, या आपने कभी कोई पढ़ाई की थी, डिग्री ले ली, आगे आप व्यवसाय में हो, पुरानी वो बुक्स हैं जो अब आप रीड नहीं करते, इनको मेमोरीज बना के मत रखिए, इनको किसी और को दे दीजिए जिसके काम आए, क्योंकि जितनी पुरानी रद्दी, पुरानी मैगजीन, किताबें घर में होंगी, ये ख़राब बुध का प्रतीक है। ये ऑटोमेटिकली आपके वर्क में प्रॉब्लम्स लाएगी, आपकी ग्रोथ में रुकावट पैदा होगी, आपके कम्युनिकेशन से रिलेटेड जो भी इश्यूज़ हैं वो बढ़ जाएंगे, आपके रिलेशंस ख़राब होने लगेंगे। जिस दिन आप घर से रद्दी निकाल दोगे, पुरानी मैगजीन्स, पुरानी किताबें निकाल दोगे, एकदम से आप देखोगे कि आपको ग्रोथ मिलेगी, बूस्ट मिलेगा अपने बिजनेस में, चाहे आपका किसी भी चीज़ का बिजनेस क्यों ना हो।
तीसरी चीज़ जो घर से निकालनी है वो हर कोई जानता है, ख़राब इलेक्ट्रॉनिक सामान, पर अक्सर लोग उसको समझ नहीं पाते। अब कोई भी ख़राब मिक्सी है, पुराने चार्जर हैं, पुराने फ़ोन हैं, उसकी वैल्यू भी नहीं मिल रही या वो ठीक नहीं हो सकते, पर आपने जमा कर रखे हैं क्योंकि आपने उसमें पैसे लगाए थे। अब उनकी वैल्यू ज़ीरो हो चुकी है कार की तरह। तो इससे बेटर है कि आप उन्हें डिस्कार्ड कर दें या डिस्ट्रॉय कर दें और उन्हें या किसी को बेच दें या फ्री में किसी नौकर को, सर्वेंट को दे दें या किसी को बाहर दे दें। क्योंकि घर में जितना ख़राब इलेक्ट्रॉनिक सामान होगा, ईयरबड्स हो गई आपकी, वो ईयरफोन हो गए, आपका कोई भी चार्जर हो गया, ये सारी चीज़ें दिखने में छोटी छोटी लगती हैं, पर ये बिगड़े राहु का रूप होते हैं और भी नेगेटिव साबित होती हैं। और राहु का जो बिगड़ा रूप होता है ये सबसे ज़्यादा घातक होता है, ये डेथ तक कर देता है। तो जितना भी खराब खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान है उसे घर से बाहर निकालिए। एक पॉइंट और बताता हूँ, अगर आपके घर में साउथ ईस्ट डायरेक्शन में ख़राब इलेक्ट्रॉनिक सामान है तो ये आपके धंधे को ख़त्म कर देगा, पैसा आएगा ही नहीं, बर्बाद भी हो जाएगा। तो ये चीज़ बिल्कुल ना करें और इसको निकालें। चौथी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए घर से निकालनी, वो है पुराने कपड़े। जितने भी पुराने कपड़े हैं ये नेगेटिविटी लाते हैं, ये शुक्र का ख़राब रूप बन जाते हैं और कहीं ना कहीं जीवन में खुशियों को ख़त्म कर देते हैं। तो जो कपड़े आप यूज़ नहीं कर रहे उन्हें डोनेट कर दीजिए। पांचवी चीज़ है पुराने फूल या आर्टिफिशियल फूल। अगर पुराने फूल हैं, पुराना हार है, किसी भी पित्तर की तस्वीर पे चढ़ा हुआ है, या पुराने फूल हैं जो मुरझाए हुए हैं, या प्लास्टिक के फूल हैं, ये दोनों ही चीज़ें ख़राब राहु को भी एक्टिवेट करते हैं और पितरों का प्रकोप भी लाते हैं। तो घर में अगर लगाने हैं तो फ्रेश फूल लगाइए, पुराने फूल घर में बिल्कुल ना रखिए, ये किसी न किसी वे में आपको नुकसान देगा। और अगर पितरों की तस्वीर के आगे या भगवान जी के मंदिर के आगे कोई भी पुरानी माला है सूखे हुए फूलों की, तो ये पितरों को नाराज़ करेगा और नेगेटिविटी को अट्रैक्ट करेगा। इसको भी तुरंत हटाएं। ये पांच उपाय, आप ये पांच चीज़ें अपने घर से निकाल दीजिए और आप खुद देखेंगे, आप कुछ ही महीनों में आपको बहुत बूस्ट मिलेगा अपने बिजनेस में और आपको फ़ायदे होने शुरू हो जाएंगे। करके देखिए ये पांच चीज़ें और फिर उसके बाद आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा यहाँ पे कि आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में, और अगर ये उपाय करने के बाद आपको बेनिफिट होता है तो वो भी ज़रूर लिखना। और घर की शुद्धि के लिए हमारी धुनी कीजिए सुपर स्पेशल एक्स्ट्रा घर में, ताकि हर तरीके की नेगेटिविटी दूर हो जाए। और हमारा प्रोटेक्शन locket पहनिए जिससे आपकी रक्षा हमेशा होगी। आप कंसल्टेशन लेके मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं। नेगेटिविटी से अगर ग्रसित हैं तो eight one three zero double three one double zero seven पे whatsapp मैसेज करके। मैं हूं आपका दोस्त Pulkit mohan singla।